आज मैं अपना सेकेंड व्लॉग बनाऊंगी और इस व्लॉग में मैं अपना डे रूटीन बताऊंगी और अभी पर आज मैं नहा की निकल चुकी है आज मैंने अपना वेर वाश किया है और इसके बाद मैं थोड़ी दिर बाद में अपना लंच करूंगी तो साथ सो गाइज चलिए थोड़ी दो आज मिलते हैं तो गाइज आज मैं पेट पास्त में फेट पीज़ा खा रहे हूं कर वाद में अपना आज में प्लवड़ी दोगी दोग्ट वाद दोग्वाद दोग्राव जोग्वाद कि यूज़ी दोग्ट रहे हैं गाइज मैं नाश्टा करने के बाद अपना बेट सेटल करती हूं और इस बेट सेटल करने में मुझे 5-10 मिनिट्स लगते हैं सो गाइज मैंने अपने बेट सेटल कर लिया है अब यह मेरा स्टडी टाइम है मैं 12 o'clock to 2 o'clock अपना स्टडी करती हूं बेट सेटल करते हैं झाल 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 तू आर्स लेटर गाइज मैं स्टड़ी करने के बाद लंच करती हूँ आज में मम्मी ने महले दाल, रोधी, विद आलू और परवल की सटी पनाएं गया आज में अपनी उपर वाली रो में पार्टी वियर ड्रेसेज रखती हूँ और यह ड्रेसेज जो मैं बहार भी पहन के जाती हूँ यह कुछ जीन्स, मिदीज, स्कर्ट आप्स, हुदीज, एक्सेक्टर मैंने आपे रखा हुआ है बाइस ही मैंने कुछ जीन्स रखे हुए हैं जो समर में पहनी जाती हैं और यह कुछ लॉंग स्कर्ट टॉप्स हैं और यह मेरे स्विमिंग ड्रेसेज हैं गाइस मैंने आपको अपना कबर दू दिखा दिया अब हमनों चलते हैं नेक्स स्टेप तो नेक्स स्टेप पे मैं जारी हो थोड़े से काड़ा पीने तो मैं आपको काड़ा की रिस्पी दिखाते हूँ गाइस हमें कंटेनर में वन कप ऑफ वाटर डालना है मीडियम ग्लोब लेम पे रखना है ने सिन्नामोन मीन्स दाल चीनी भी डालना है ग्लोब मीन्स लॉंग ब्लाक पेपर मीन्स काली मिर्च बैसल लीव मीन्स तूल्सी की पत्ती और गाइस हमें से अच्छे से बॉयल करना है अताकि यह सपलर आ जाए यह थोड़ा सा में टी डाल लाएं मीन्स चाय पत्ती और हाफ टी स्पूल ऑफ हनी डाल के से अच्छे से मिक्स कर देना है सो गाइस यह रड़ी है सो गाइस आफर दिंकिंग काढ़ा मैं ते रड़ी होती हो मेकप के लिए सो गाइस में बहुत जादा लाइट मेकप करती हूं कि अब लाइस में पुल बड़ी लिए सैंग। आपकार लिए लाटॉ आपकार दो कि अर्व गाड़ पाल वेक्ते लिए। रहें लिए लिए। सो गाइज मैं कुछ देवाद ब्रेकफास्ट करती हूँ गाइज मैं आज ब्रेकफास्ट में अपने खारी हूँ जो की सोजी का बनता है अगर आपको इसकी वेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलियेगा सो गाइज मैं अपने इस टॉपिक से अपने व्लॉक को एंट करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा प्लीज लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलियेगा